समस्तिपुर जीला के मुफसिल थाना के रानी टोल धाला के पास एक युवक का सब मिलने से पूरे इलाके में संसनी फैल गई घटना की सूचना पर हजारों की संख्या में ग्रामीन मौके पर पहुँच कर सब की सिनाक्त में जुट गया घटना की सूचना मिलते हैं मुफसिल पुलिस एवं सदर डीएसपी घटना स्थल पर पहुँच कर सब को जैसे ही नदी के गिनारे से निकाला तो सभी ग्रामीन का होसूर गया युवक के सब को देखते ही ग्रामीनों ने उसकी पहचान दिलिव कुमार के रूप में की प्राप्त जानकारी के अनुसार युवक का ससुराल घटना सल से कुछ ही दूरी पर है ये युवक बेगु सराय के भगबानपुर थाना छेतर के रहने वाले हैं और प्रोपरिटी डीलर एवं दूद बेफसाई का काम किया करता था सबकी पहचान होने के बाद दिलिव के ससुराल में कोड़ा मच गया पुलिस ने जब मिर्तक के परिजनों से संपर्क साधा तब ये बात प्रकास में आई कि मिर्तक रईवार को अपने पुतर के ना मांग कर नवोदे विद्याले में करवाने को लेकर प्रवेस परिक्षा का फॉर्म भरवाने तेगरा बाजार से निकला था लेकिन रवारात में जब घर नहीं लोटा तब परिजन परिशान हो को खोजबिन कर रही थी इस बीच समस्तिपूर पुलीस के दौरा उसके मौत की सूचना परिजनों को दी गई वहीं सदर डियस पी मुहमत तनवीर ने बताया कि युवक की हत्यात तीज़धर हत्यार से की गई है पुलीस सब का पंचनावा बना कर सब को पोश्टमार्टम में भेज कर चान बीन सुरू कर दी वहीं घटना के बाद पूरे इलाके के लोग सदमे में है दीने उसके लिए सुमन की रिपोर्ट मिरतक मेरे क्लास आती थे बुधी बन का इनका घर हुआ अनिल पाठक जी का ये लरका थे दुगद का सेंटर चलाते थे और कुछ परोपटी डिलिंग का भी एक्रम कर वहे थी तो आज कैसे उनकी हत्या हुई है ये कल तीन बजे के बाद तीन सार के बिए ये दिली पाठक है जो बेगुसरा एक तेगड़ा के स्थाई निवासी है इनका सस्राल इस गाउं में है कल शाम में ये अपने भार से जैसे ही निकले उसके बाद से कुई इनका क्रेस में था जान करें और यह सुबह में भार्दार हत्यार से हत्या की गई है अई सही प्रथित होता है परतंग्रिश्चे कि विश्वास में लेकर ले जाकर और नधी के खाट कर आराम सिर्थे वांचित की गई है पीछे से वार करें कि जानकारी मिलें कि प्रोपर्टेज इनके कारवार की तो इसमें हत्या के कारणों के विविद पहलूं कर काम किया जाएगा और इस पर सारी चीजें सामने पाताएंगी सारी बातें सबस्ट हो पाएंगी एक चीज वहां पर देखने को मिला है स्वान का पत्ता अगरवती इनाइची सुबारी मिला है ऐसा पर देखे यह मुझे ऐसा प्रतम दृष्ट्या प्रतीत होता है कि उन्हें विश्वास उनसे विश्वास कायम करने के लिए यह सब किया गया है बाकी बातें अनुसंधान मे के लिए तो हैं लेकिन अनुसंधान के बाद ही असवास ठोपाएंगी कि क्या उन्हें स्वरूप दिया गया है या फिर असल मामला क्या है